मेरे प्यारे देश्वासियों आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक बाद एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूं कुरुतम में दक्षिने हस्ते जयो में सव्याहित हो इस बात को भारत के संदर में देखे तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरफ करते वका पालन किया तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली कि कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन सो करोड वैक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है इस उपलब्दी के पीछे एक सो तीस करोड देश वास्यों की करतव्य शक्ति लगी है इसलिए यह सफलता भारत की सफलता है हर देश वासी की सफलता है मैं इसके लिए सभी देश वास्यों को रदय से बढ़ाई देता हूं साथियों सो करोड वैक्सिन दोच यह केवल एक आंकड़ा नहीं है यह देश के सामर्थ का पतिविंब है इतिहास के नए अध्याय की रचना है यह उस नए भारत की तस्वीर है जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है यह उस नए भारत की तस्वीर है जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है साथ्यों आज कई लोग भारत के वैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है उसकी सराना भी हो रही है लेकिन इस विश्लेशन में एक बात अक्सर छूड़ जाती है कि हमने ये शुरुवात कहां से किया है दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना वैक्सिन खोजना इसमें दस्रकों से उनकी महारत हैं एक्सपरटाइज थी भारत अधिक तत इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निर्फर रहता था हम भार्चे मंगवाते थे इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई तो भारत पर सवाल उठने रगे क्या भारत इस वैस्ट्रीक महामारी से लड़ पाएगा भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेंदे का पैसा कहां से लाएगा भारत को वैक्सिन कम मिलेगी भारत के लोगों को वैक्सिन मिलेगी भी या नहीं क्या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोक सके भांती भांती के सवाल थे लेकिन आज ये सो करोड वैक्सिन डोज हर सवाल का जवाब दे रहा है भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोज लगाई हैं और वो भी मुक्त बिना पैसा लिए साथियों सो करोड वैक्सिन डोज का एक प्रभाव ये भी होगा कि दुनिया अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी एक फार्मा हप के रुप में भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है उसे और मजबूती मिलेगी पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है मैसूस कर रहा है साथियों भारत का वेक्सिनेर्शन अभ्यान सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास का सबसे जीवन उधारन है कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशनका व्यक्त की जा रही थी कि भारत जैसे लोक्तंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा भारत के लिए भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था कि इतना संयम इतना अनुशातन यहां कैसे चलेगा लेकिन हमारे लिए लोक्तंत्र का मतलब है सबका साथ सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्सिन मुक्त वैक्सिन का अभ्यान शुरु किया गरीब अमीर गाव शहर दूर सुदूर देश का एकी मंत्र रहा कि अगर बिमारी भेजभाव नहीं करती तो वैक्सिन में भी भेजभाव नहीं हो सकता इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि वैक्सिनेशन अभ्यान पर वी आई पी कल्चर हावी नहों कोई कितने ही बड़े पतपर क्यों न रहा हो कितना ही धनी क्यों न रहा हो उसे वैक्सिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी साथियों हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था कि यहां ज्यादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में आज भी वैक्सिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है लेकिन भारत के लोगों ने 100 करोड वैक्चिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है साथियों किसी अभियान में जब सबका प्रयास सबका प्रयास जुड़ जाता है तो परराम अदभूती ही होते हैं हमने महामारी के खलाप देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत वराया फर्स्ट लाइन ऑफ डिभेंस बनाया देश ने अपनी एक जुड़ता को उर्जा देने के लिए ताली फाली बजाई दीये जलाए तब कुछ लोगों ने कहा था कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा इसी ताकत ने कोवीड वेक्सिनेशन में आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुंचाया है कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का आकड़ा पार किया है यह बहुत बड़ा सामर्त है प्रबंद का उशल है टेकनलोजी का बहतरी निस्तमान है जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है साथियों भारत का पूरा व्यक्सिनेशन प्रोग्राम विज्ञान की कोख में जन्मा है विज्ञानिक आधारों पर पंपा है और विज्ञानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुंचा है हम सभी के लिए गर्व करने की बात है कि भारत का पूरा व्यक्सिनेशन प्रोग्रेम साइंस बॉन साइंस ब्रिवन और साइंस बेज रहा है वैक्सिन बनने से पहले और वैक्सिन लगने तक इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइंस और साइंटिविक एप्रोच शामिल रही है है हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टरिंग को लेकर भी थी प्रोडक्शन को स्केल अब करने की भी थी इतना बड़ा देश इतनी बड़ी आबादी उसके बाद अलग अलग राज्यों में दूर दराज इलाकों में समय से वैक्षिन पहुंचाना ये भी किसी भागी रतकारे से कम नहीं था लेकिन वैज्ञानित तौर तरीकों और नए नए इनोवेशन से देश ने इस चुनोतियों के समाधान तला से और साधान स्पीड से संसाधनों को बढ़ाया गया किस राज्य को कितनी वैक्षिन कब मिलनी चाहिए किस इलाके में कितनी वैक्षिन पहुंचनी चाहिए इसके लिए भी वैज्ञानिक फर्मिले के तहरे काम हुआ हमारे देश ने कोविन प्रेटफॉर्म की जो व्यवस्था बनाई है वो भी विश्व में आकरशन का केंद्र है भारत में बने कोविन प्रेटफॉर्म ने न केवल आम लोगों को सहलियत दी बल्कि हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया है साथ ही ओ आज चारों तरफ एक विश्वास है उत्सा है उमंग है समाज से लेकर एकोनामी है हम हर तप्प्र देखें है आप्टिमिजम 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 ही नजाराता है एक्सपर्ट्स और देश विदेश की अनेक एजन्सी भारत की अर्थिवबस्ता को लेकर बहुत सकारात्मग है आज भारतिय कंपनियों में न सिर्फ रिकॉर्ड इंवेस्टमेंट आ रहा है बलकि युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर भी बन रहे हैं स्टार्ट अप्स में रिकॉर्ड इंवेस्टमेंट के साथ ही रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स युनिकॉर्ण बन रहे हैं हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं पिछले महिनों में किये गए कई सारे रिफॉर्म्स कई सारे इनिशेटिव गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉलिसी तक भारत की अर्थववस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे को कोरुना काल में कृसी छेत्र ने हमारी अर्थववस्ता को मजबूति से संबाले रखा आज रिकॉर्ड लिवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही है किसानों के बैंक खाता में सीधे पैसे जा रहे हैं वैक्सिन के बढ़ते हुए कबरेट के साथ साथ आर्थिक सामाजिक गतिवीदियां हो खेल जगत हो टुरीजम हो एंटरेटेन्मेंट हो सब तरफ सकारात्म गतिवीदियां तेज हो रही है कि आने वाले त्योहरों का मौसम कि इससे और गति देगा और शक्ति देगा कि साथ्यों एक जमाना था कि जम मेडिन ये कंट्री मेडिन भो कंट्री इसी का बोलवाला था बहुत क्रेज हुआ करता था लिकिन आज हर देश वासी यह साक्षात अनुभव कर रहा है कि मेडिन ये इंडिया की ताकत बहुत बड़ी होती है और इसलिए आज मैं आपसे फिर यह कहूंगा कि मैं हर छोटी सी छोटी चीज जो मेडिन इंडिया हो जिसे बनाने में किसी भारत वासी का पसीना बहा हो उसे खरीडने पर जोड़ देना चाहिए और ये सब के प्रयास से ही संभव होगा जैसे स्वच्छ भारत अभियान एक जन अंदोलन है वैसे ही भारत में बनी चीज खरीदना भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना बोकल फोर लोकल ये हमें ब्यहवार में लाना ही होगा और मुझे विश्वास है सब के प्रयास से मुझे विश्वास है भी करके रहेंगे आप याद करिए पिछली दिवाली हर किसी के मन मस्तिष्क में एक तनाव था लेकिन इस दिवाली सो करोर वैक्षिन डोज के कारण एक विश्वास का भाव है अगर मेरे देश की वैक्षिन मुझे सुरक्षा दे सकते हैं तो मेरे देश का उत्पानन मेरे देश में बने सामान मेरी दिवाली और भी भव्य बना सकते हैं दिवाली के दौरान विक्री की एक तरफ और बाती साल की विक्री एक तरफ होती है हमारी हाथ दिवाली के समय चोहारों के समय विक्री एककडम बढ़ जाती है सौ करोड वयक्षिन डोश हमारे छोटे छोटे दुकान दालों हमारे छोटे छोटे उद्यमियों हमारे रेहडी पट्रिज़ वाले भाईयों बहनों सभी के लिए आशा की किरन बनकर आई है साथियों आज हमारे सामने अम्रत महोत्सव के संकल्ब है तो ऐसे में हमारी ये सभलता हमें एक नया आत्म विश्वाद दिलाती हैं हम आज कह सकते हैं कि देश बड़े लक्ष तय करना और उसे हसल करना बखुबी जानता है है लेकिन इसके लिए हमें सतत सावधान रहने की जरुवत है हमें लापरवान नहीं होना है कवज कितना ही उत्तम हो कवज कितना ही आधुनिक हो कवज से सुरक्षा की पूरी गारंटी हो तो भी कि जब तक युद्ध चल रहा है हथियार नहीं डाले जाते कि मेरा आग्रह है कि हमें अपने त्योहारों को पूरी सतर्वता के साथ ही मनाना है और जहां तक मास्क का सवाल है कि कभी कभी जरा लेकिन अब तो डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रविश्च चुकी है कि मेरा इतना ही कहना है जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने के आदर लग गई है बस वैसे ही मास्क को भी एक सहथ स्वभाव बनाना ही होगा जिनको अभी तक वैक्सिन नहीं लगी है वो इसे सर्वच्च प्रात्फिक्ता दें जिन्हें वैक्सिन लग गई है वो दूसरों को प्रेरित करें मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब मिलकर प्रयास करेंगे तो कोरोना को और जल्द हरा पाएंगे आप सभी को आने वाले त्योभारों की एक बार फिर बहुत बहुत शुक्तामनाएं बहुत बहुत धन्यवाद करें